प्राचीन भारतीय वास्तुकला के अद्भुत नमूने आपको पूरे भारत ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में देखने को मिल जाएंगे। पूरी दुनिया में मंदिर निर्माण की शैली भारत की वास्तुकला विरासत का एक प्रमुख हिस्सा रहा है, जिनमें से विभिन्न शैलियों में बने कई मंदिरों को विश्व धरोहर घोषित किया गया है। आज हम आपको ऐसे ही एक मंदिर के बारे में बताएंगे जिसकी वास्तुकला ही नहीं बल्कि तकनीक भी बेजोड़ है। हम बात कर रहे हैं हजारों साल पुराने शिव मंदिर की, जो दक्षिण भारत में है। ये शिव मंदिर दक्षिण भारत में स्थित प्राचीन वास्तुकला का एक नायाब नमूना है। ये भव्य मंदिर तमिलनाडु के तंजावुर जिले में मौजूद है, जो 11वीं सदी के आरंभ में बनाया गया था। इसका निर्माण 1003 से 1010 ईस्वी के बीच चोल राजवंश के शासन में हुआ था। द्रविड़ शैली में बने इस मंदिर का निर्माण चोल शासक प्रथम राजराज चोल ने करवाया था, इसलिए इसे राज राजेश्वर मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। भगवान शिव का ये अद्भुत मंदिर पूरी दुनिया में बृहदेश्वर मंदिर के नाम से प्रसिद्ध है। लोग ये देखकर आश्चर्यचकित रह जाते हैं कि किस तकनीक की मदद से प्राचीन काल में इस मंदिर को बनवाया गया होगा। लगभग 216 फीट की ऊंचाई वाले इस मंदिर को 1,30,000 टन ग्रेनाइट के पत्थरों से बनाया गया है। ये दुनिया में पहला और एकमात्र ऐसा मंदिर है जो पूरी तरह ग्रेनाइट पत्थरों से बना हुआ है। इसकी भव्यता और अद्भुत वास्तुकला को देखते हुए 1000 वर्ष पुराने इस बृहदेश्वर मंदिर को UNESCO world heritage site list में विश्व धरोहर घोषित किया है। आश्चर्य इस बात का है, इस अद्भुत मंदिर को किस तकनीक से बनाया गया होगा। हैरानी की बात यह भी है, उस दौर में कौन-कौन सी ऐसी मशीनें होंगी जिसकी सहायता से इतने भारी भरकम पत्थरों को ऊपर तक पहुंचाया गया होगा। यही नहीं, इसमें जो पत्थर लगे हैं उन्हें बिना किसी सीमेंट के ऐसे ही एक के ऊपर एक रखकर बनाया गया है। कहा जाता है इस मंदिर का निर्माण चोल सम्राट राजराज चोल प्रथम ने स्वप्न में दैवीय प्रेरणा प्राप्त होने पर करवाया था।
बृहदेश्वर मंदिर में उत्कीर्ण लेखों के अनुसार मंदिर के मुख्य वास्तुविद कुंजर मल्लन राजराज पेरुंतचन थे, जिनके खानदान के लोग आज भी वास्तुशास्त्र आर्किटेक्चर का कार्य करते हैं। इतनी सदियां बीत जाने और कई भूकंप आने के बाद भी मंदिर जस का तस खड़ा है। इतिहासकार बताते हैं इस मंदिर के निर्माण में हाथियों का प्रयोग किया गया और मंदिर के ऊपरी हिस्से को बनाने के लिए एक छह किलोमीटर का रैंप तैयार किया गया था। इसके गुंबद में जो पत्थर लगा है वो 80 टन का है। माना जाता है इस मंदिर को पजल टेक्निक के हिसाब से बनाया गया है। इसके गर्भगृह में भगवान शिव का एक 12 फीट का एक विशाल शिवलिंग भी स्थापित है। मंदिर गोपुरम में स्थापित नंदी की विशाल मूर्ति भी एक अनोखा आश्चर्य है। नंदी की ये मूर्ति 16 फीट लंबी, साढ़े आठ फीट चौड़ी और 13 फीट ऊंची है, जिसका वजन बीस हजार किलो है। खास बात यह है कि मूर्ति को एक ही पत्थर को तराश कर बनाया गया है। ये भारत में नंदी की दूसरी सबसे बड़ी मूर्ति है। मंदिर के आसपास के इलाके में ग्रेनाइट का पत्थर उपलब्ध नहीं है, इसलिए इन्हें संभवतः कहीं दूर से यहाँ पर लाया गया होगा। वास्तव में इसके लिए भी काफी धन बल खर्च हुआ होगा। ग्रेनाइट को काटने के लिए स्पेशल हीरे से बने औजार की जरूरत होती है। उस कालखंड में आधुनिक औजारों के बिना ग्रेनाइट की चट्टानों को कैसे काटकर मंदिर में लगे पत्थरों को तराशा गया होगा, यह भी एक रहस्य है।